Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका SSC GD constable का एग्ज़ाम होने वाला है 10 जनवरी से 14 फरवरी तक। उसके लिए हाल ही के एग्ज़ाम में टीचर्स के द्वारा जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और मैं आपको 100% ये गारंटी देता हूं कि आपके SSC GD constable के एग्ज़ाम में यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे, तो वीडियो को जो है लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC GD से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था,
उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए रण उत्सव जो है ये आपका गुजरात राज्य में मनाया जाता है, तो गुजरात आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अन्य उत्सव के बारे में तो नवरात्रि, जन्माष्टमी, उत्तरायण उत्सव ये जो आपके गुजरात राज्य में मनाए जाते हैं। इसके अलावा गणेश उत्सव, गुड़ी पड़वा ये जो आपके महाराष्ट्र राज्य में मनाए जाते हैं। लोकरंग उत्सव, तेजाजी उत्सव, खजुराहो उत्सव ये जो आपके मध्य प्रदेश के उत्सव हैं। गणगौर, तीज और बूंदी ये सब जो उत्सव है ना ये राजस्थान राज्य के उत्सव हैं, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये जो है कब लागू हुआ था? तो देखिए देश के वन्य जीवों को सुरक्षा प्रदान करने एवं अवैध शिकार, तस्करी और अवैध अवैध व्यापार को नियंत्रित करने के उद्देश्य से जो है 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो है ये लागू किया गया था। तो 1972 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है। इसके अलावा बात कर ले भारत सरकार द्वारा पारित अन्य महत्वपूर्ण पर्यावरण और जैव विविधता अधिनियम के बारे में, जैसे कि जैविक विविधता अधिनियम ये जो आपका 2002 में पारित किया गया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम इसे जो है 1986 में पारित किया गया था। वायु प्रदूषण को रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम ये जो आपका 1981 में पारित किया गया था। वन संरक्षण अधिनियम इसे जो है 1980 में पारित किया गया था। जल रोकथाम और प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम इसे जो है 1974 में जो है पारित किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि धौलावीरा एक हड़प्पा शहर है और वर्तमान में ये जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो देखिए ये जो आपका धौलावीरा है ना ये पश्चिमी गुजरात के कच्छ के रण में एक हड़प्पा शहर है, जिसे यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल की सूची में भी जो है इसे शामिल किया गया है। और ये विश्व धरोहर सूची में अंकित होने वाला भारत का 40वां साइट है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो आपका धौलावीरा स्थल है ना इसे जो है वर्ष उन्नीस अड़सठ में इसे खोजा गया था और ये जो आपका जल प्रबंधन, रचनात्मक तंत्र, विशेष दफन संरचनाओं आदि जैसे अनूठी विशेषताओं के लिए जो है ये आपका जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि राजा नागभट्ट प्रथम का जो संबंध है ना ये किस वंश से है? तो देखिए नागभट्ट प्रथम की बात कर ले तो ये जो आपके प्रतिभा, प्रतिहार राजवंश के ये जो है संस्थापक थे, तो प्रतिहार राजवंश आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो देखिए वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की बात कर ले तो ये आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अन्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के बारे में, जैसे कि इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये जो है कहाँ पर है? तो ये आपका दिल्ली में स्थित है। सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये जो आपका अहमदाबाद गुजरात में है। छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि आपका मुंबई महाराष्ट्र में है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि which article has the right to equality before the law, यानी कानून के समक्ष समानता का अधिकार ये जो है किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि राइट टू इक्वालिटी यानी समानता का जो अधिकार है ना ये आपका अनुच्छेद 14 से 18 के तहत है। इसके अलावा अनुच्छेद 14 में जो है कानून के समक्ष समानता है, यानी आपके समानता के अधिकार में कानून के समक्ष जो समानता का अधिकार है ना ये आपका अनुच्छेद 14 में है। तो अनुच्छेद 14 आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर अनुच्छेद 15 की बात कर ले तो इसमें आपका धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध ये जो आपका अनुच्छेद 15 में है। सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता प्रदान करना ये जो आपका अनुच्छेद सोलह में है। अनुच्छेद 17 में जो आपका अस्पृश्यता का उन्मूलन है और अनुच्छेद 18 में जो है उपाधियों के अंत के बारे में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सिंधु विश्वविद्यालय ये जो है कहाँ पर स्थित है? तो देखिए सिंधु विश्वविद्यालय की बात कर ले तो ये आपका अहमदाबाद गुजरात में स्थित है, तो गुजरात आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर क्वेश्चन ये पूछा गया था कि हाल ही में 2021 में सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय ये जो है कहाँ पर खुलेगा, तो ये आपका लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में जो है वो खुलेगा। तो अगर ये पूछा गया था तो लद्दाख आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि what are the two major island group in India, यानी भारत में दो प्रमुख द्वीप समूह कौन-कौन से हैं? तो देखिए भारत में जो दो प्रमुख द्वीप समूह है ना, एक तो आपका लक्षद्वीप समूह है और सेकंड आपका अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। बात कर ले अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, ये जो आपका बंगाल की खाड़ी में मौजूद है। इसके अलावा लक्षद्वीप जो समूह है ना ये अरब सागर में स्थित है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि who among the following was a moderate leader in the Indian National Congress, यानी निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो है एक उदारवादी नेता थे? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उदारवादी नेता की बात कर ले तो ये आपका दादा भाई नौरोजी, A O Hume, Vyomesh Chandra Banerjee, Firoz Shah Mehta, Madan Mohan Malviya, ये सब जो आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो है उदारवादी नेता थे। तो इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एनएचपीसी, जिसका फुल फॉर्म होता है national hydro electric power corporation private limited, इसके जो है नए अध्यक्ष हाल ही में जो है ये कौन बने हैं? तो देखिए एनएचपीसी के हाल ही में जो नए अध्यक्ष और एमडी है ना, ये यमुना कुमार चौबे को बनाया गया है। तो यमुना कुमार चौबे आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त ये जो है किसके शासनकाल में जो है ये लागू किया गया था? तो देखिए जब सत्रह सौ तिरानवे में जब अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था तब लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है ये बंगाल का गवर्नर जनरल था। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2022 के रणजी ट्रॉफी में अपने डेब्यू मैच में जो है 300 रन से अधिक किस खिलाड़ी ने मारा है, जो कि अपने डेब्यू मैच में सबसे ज़्यादा रन मारने वाले जो है खिलाड़ी बन गए हैं। तो देखिए 2022 के रणजी ट्रॉफी में बिहार के साकिबुल गनी ने जो है अपने डेब्यू मैच में मिजोरम के खिलाफ 405 गेंद में जो है ये 341 रन मारकर जो है ये सर्वाधिक रन बनाने वाले जो है खिलाड़ी बन गए हैं। तो साकिबुल गनी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये किस राज्य से हैं? तो ये बिहार राज्य से हैं। और इन्होंने जो है किस टीम के खिलाफ मारा था? तो ये मिजोरम के खिलाफ मारे थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सितंबर 2021 तक भारत के किस राज्य के उच्च न्यायालय में जो है एक भी महिला जज नहीं है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत के टोटल पांच राज्यों में जो है एक भी महिला जज नहीं है। और वो पांच राज्य कौन-कौन से हैं? तो मणिपुर, मेघालय, बिहार, त्रिपुरा और उत्तराखंड, इस पांच राज्यों में जो है उच्च न्यायालय में कोई भी महिला न्यायाधीश नहीं है। तो इन पांचों राज्यों में से कोई भी ऑप्शन में दिया होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि गयासुद्दीन खिलजी ने जहाज महल का निर्माण ये जो है कहाँ करवाया था? तो देखिए जहाज महल का जो निर्माण है ना ये गयासुद्दीन खिलजी के द्वारा चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में मांडू मध्य प्रदेश में करवाया गया था। तो मांडू मध्य प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, जिसे वह जनान खाना के रूप में भी जो है इस्तेमाल करता था। बात कर ले गयासुद्दीन खिलजी के बारे में, तो देखिए गयासुद्दीन खिलजी खिलजी वंश का जो है ये द्वितीय सुल्तान था, जिसका शासनकाल जो है चौदह सौ उनचालीस ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ नौ ईस्वी तक रहा था। और इसके द्वारा ही जो है शेख की मज़ार की पहली इमारत का जो निर्माण है वो करवाया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि मार्च 2022 में अहमदाबाद के सरदार पटेल स्टेडियम में ग्यारहवें खेल महाकुंभ का जो उद्घाटन है ना ये किसने किया था? तो देखिए मार्च 2022 में गुजरात के सरदार पटेल स्टेडियम में ग्यारहवें खेल महाकुंभ का जो उद्घाटन है ना, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा करवाया गया था। तो नरेंद्र मोदी आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले खेल महाकुंभ के बारे में, तो देखिए खेल महाकुंभ जो आपका 2010 में गुजरात में 16 खेलों और 13 लाख प्रतिभागियों के साथ जो है ये आपका शुरू हुआ था। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि खेल महाकुंभ की शुरुआत कब हुई थी, तो ये आपका 2010 में हुआ था। और अब जो है खेल महाकुंभ में छत्तीस जो है वो सामान्य खेल है और छब्बीस जो है वो आपके पैरा स्पोर्ट्स जो है वो शामिल है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि तुजुके बाबरी ये जो है किस भाषा में लिखी गई है। तो देखिए ये जो आपका तुजुके बाबरी है ना, ये भारत के मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर की आत्मकथा है और बाबर ने इसे जो है तुर्की भाषा में लिखा था। तो तुर्की आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले तुजुके बाबरी का फारसी भाषा में अनुवाद ये जो है किसने किया था, क्योंकि यहाँ से भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए तुजुके बाबरी को भा-, आ, फारसी भाषा में जो अनुवाद है ना, ये अब्दुल रहीम खान खाना ने जो है बाबरनामा नाम से किया था। तो ये आ, नाम भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कल्याणी अम्मा ये जो है किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। तो देखिए कल्याणी अम्बा का जो संबंध है ना, ये मोहिनी अट्टम से है। तो मोहिनी अट्टम आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले मोहिनी अट्टम ये जो है किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। तो देखिए मोहिनी अट्टम जो है ये केरल का एक शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा वी एन मेनन, कल्याणी अम्मा, सुनंदा नायर, कलामंडलम क्षेमवती, मधु, आ, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन, इन सभी का जो संबंध है ना ये मोहिनी अट्टम से है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि who is the present chairman of N H R C, यानी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के जो है वर्तमान में चेयरमैन कौन है, यानी राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के जो है वर्तमान अध्यक्ष कौन है। तो देखिए वर्तमान में एन एच आर सी के जो अध्यक्ष है ना, ये न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा हैं। तो अरुण कुमार मिश्रा आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले एन एच आर सी यानी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना ये जो है कब की गई थी, तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ था। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये जो है किसके क्षेत्राधिकार में आता है, तो ये भारत सरकार के क्षेत्राधिकार में आता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है, तो ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि योजना अवकाश यानी प्लान हॉलीडे ये जो है किस पंचवर्षीय योजना के बाद जो है इसे घोषित किया गया था। तो देखिए प्लान हॉलीडे से तात्पर्य है उस त्रिवर्षीय योजना से है जो तीसरी पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल 1961 से लेकर 1966 तक रहा था, और ये जो आपका तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद जो है ये लागू किया गया था। और इस योजना के दौरान जो है नई कृषि नीति के अंतर्गत उच्च उत्पादन क्षमता वाले बीजों वितरण, विस्तृत पैमाने पर उर्वरकों के, अ, उर्वरकों के प्रयोग, सिंचाई क्षमता का विस्तार, मृदा संरक्षण पर विशेष रूप से जो है बल देने की रणनीति जो है वो अपनाई गई थी ताकि इनमें से होने वाले कम हत्यापदन के संकट को जो है टाला जा सके। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारतीय संविधान के बारे में इनमें से कौन सा कथन जो है वो गलत है। आपके चार स्टेटमेंट दिए गए थे जिसमें आपको बताना था कि इनमें से कौन सा कथन जो है संविधान के बारे में गलत दिया हुआ है। तो एक स्टेटमेंट आपका दिया हुआ था कि मूल संविधान में आपके जो भाग थे ना वो आपके 25 भागों में विभाजित थे। तो ये कथन जो आपका गलत दिया हुआ था क्योंकि मूल संविधान में जो आपके तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और 22 भागों में जो आपका विभाजित था, तो ये स्टेटमेंट आपका सही होगा। इसके और इसमें जो आपके केवल आठ अनुसूचियां थी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। वर्तमान समय में अगर बात कर लें तो वर्तमान समय में बारह अनुसूचियां और पच्चीस भागों में विभाजित है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में साक्षरता दर जो है वो सबसे कम थी। तो देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना से जो है आज आपके तीन प्रश्न पूछे गए हैं, जो कि अभी तक मुझे एक ही प्रश्न मिले हैं। दो प्रश्न किसी भी बच्चे को याद है तो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार में जो साक्षरता दर था ना वो सबसे कम था, और कितने परसेंट था बिहार का साक्षरता दर, तो ये 63.8 परसेंट था। उसके बाद सेकंड अगर बात कर ले, सेकंड सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य कौन था, तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश था। अरुणाचल प्रदेश में टोटल 67 परसेंट जो है वो साक्षरता दर रहा था। वहीं अगर बात कर ले दो हज़ार ग्यारह में भारत की साक्षरता दर क्या रही थी, अगर भारत का पूछा जाए तो भारत का जो साक्षरता दर रहा था वो seventy four point zero four percent रहा था। वहीं अगर पुरुषों की साक्षरता दर की बात कर ले तो eighty two point one four percent रहा था, और महिलाओं की जो साक्षरता दर है वो sixty five point four six percent रहा था। और सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वाला राज्य की बात कर ले तो ये आपका केरल राज्य का रहा था जो कि नाइन्टी फोर परसेंट रहा था। सेकंड पे आपका जो है लक्षद्वीप का रहा था, और थर्ड पे जो आपका मिजोरम राज्य का रहा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि देव दीपावली ये जो है पर्व कब मनाया जाता है, या फिर क्वेश्चन ये पूछा गया था कि देव दीपावली जो पर्व है ना ये कौन से स्थान के लिए प्रसिद्ध है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि देव दीपावली पर्व दिवाली के पंद्रह दिन बाद मनाया जाता है, और ये जो आपका कार्तिक पूर्णिमा का त्यौहार है जो कि वाराणसी उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। तो स्थान में अगर पूछा गया था तो वाराणसी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि मोजिला फायरफॉक्स ये जो है कब बना था, यानी कब जो है ये फॉर्म हुआ था। तो देखिए मोजिला फायरफॉक्स की बात कर ले तो ये आपका जो है दो हज़ार दो में जो है इसे बनाया गया था, तो दो हज़ार दो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और किसके द्वारा बनाया गया था, तो देखिए मोजिला समुदाय के सदस्य द्वारा, जिसका कोड नेम क्या था तो फिनिक्स था। फिनिक्स के तहत जो है ये मोजिला फायरफॉक्स को जो है बनाया गया था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो आपका मोजिला फायरफॉक्स है ना एक वेब ब्राउज़र है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो कि 1885 में हुआ था, इसकी जो अध्यक्षता है ना ये किसने की थी? तो देखिए कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की बात कर ले तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना है ना ये बहत्तर प्रतिनिधियों की, सॉरी बहत्तर प्रतिनिधियों की उपस्थिति में 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में जो है इसकी स्थापना की गई। और इसके जो संस्थापक महासचिव यानी जो जनरल सेक्रेटरी थे वो ए ओ ह्यूम थे, जिन्होंने कलकत्ते के व्योमेश चंद्र बनर्जी को जो है पहले अधिवेशन के अध्यक्ष के रूप में जो है वो नियुक्त किया था। तो व्योमेश चंद्र बनर्जी आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर इसके संस्थापक के बारे में पूछा जाए तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो संस्थापक थे ना ये आपके ए ओ ह्यूम थे। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो ये 28 दिसंबर 1885 को हुआ था। बात कर ले दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता ये जो है किसने की थी? तो देखिए दूसरे अधिवेशन की जो अध्यक्षता है ना ये आपका कलकत्ता में हुआ था, जो कि 1886 में हुआ था। और इसकी जो अध्यक्षता ये दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। वहीं अगर तीसरे अधिवेशन की बात कर ले तो ये 1887 में मद्रास में, जो कि वर्तमान में इसका चेन्नई नाम है, और इसकी जो अध्यक्षता है ये बदरुद्दीन तैयबजी के द्वारा किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि for separating the mail address, यानी जो आपको मेल एड्रेस को सेपरेट करने के लिए जो है किसका प्रयोग किया जाता है, तो ये जो आपका सिंबल पूछा गया था, तो एट the rate का जो है प्रयोग किया जाता है, तो एट the rate आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन जो है वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका M S Word, Notepad, WordPad और वर्ड प्रेस दिया हुआ था। तो देखिए ये जो आपका वर्ड प्रेस है ना एक स्वतंत्र और open source content management system है, ना कि वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। और ये जो आपका पी एच पी और M Y S Q L पर जो है ये आपका आधारित रहता है, तो वर्ड प्रेस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एम एस एक्सेल में स्टेटस बार को शो तथा हाइड किससे करते हैं? तो देखिए एम एस एक्सेल में स्टेटस बार को शो तथा हाइड जो है ये control plus shift plus F one से किया जाता है, तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि what is, what is a person who has a problem in reading called, यानी जिसको रीडिंग करने में प्रॉब्लम होता है, जिस व्यक्ति को रीडिंग करने में प्रॉब्लम होता है उसे जो है क्या कहते हैं, तो उसे जो है आपका डायस्लेक्सिया कहा जाता है। तो डिसलेक्सिया आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपका इंग्लिश में वर्ड वर्ड सब्स्टिट्यूशन से जो आपके प्रश्न पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि एस एम टी पी का जो है कंप्यूटर में फुल फॉर्म पूछा गया था। तो देखिए एस एम टी पी का जो फुल फॉर्म होता है ना ये सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, तो सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अन्य कंप्यूटर के फुल फॉर्म के बारे में, जहां से आगे के शिफ्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे कि यू पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है, तो अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई होता है। सारा का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए तो सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट होता है। एसएमपीएस का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए तो स्विच्ड मोड पावर सप्लाई होता है। यूआरएल का पूछा जाए तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है। डीवीडी का आपका डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क होता है। सीआरटी का आपका कैथोड के कैथोड रे ट्यूब होता है। एसएपी की बात कर ले तो सिस्टम एप्लीकेशन एंड प्रोडक्ट्स होता है। पीएनजी का पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स होता है। यूएसबी का आपका यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। जीपीयू का आपका ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट होता है और वीपीएन का आपका वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन आता कि घेंघा यानी ग्वाइटर रोग जो है ये किसकी कमी से होता है? तो देखिए ये जो आपका घेंघा रोग होता है ना, ये आयोडीन की कमी के कारण होता है। तो आयोडीन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अन्य रोग के बारे में, जहाँ से आगे के शिफ्टों में आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे कि पूछा जा सकता है कि वाटर सॉल्यूबल विटामिन यानी पानी में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं, तो विटामिन बी और विटामिन सी ये जो आपके पानी में घुलनशील विटामिन होते हैं। वहीं अगर फैट सॉल्यूबल विटामिन की बात कर ले यानी वसा में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं, तो ये आपके विटामिन के, ई, डी और ए ये जो आपके वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं। इसके अलावा विटामिन ए का जो है रासायनिक नाम पूछा जाता है, तो देखिए विटामिन ए का जो रासायनिक नाम होता है ना वो रेटिनॉल होता है। और विटामिन ए की कमी से आपका नाइट ब्लाइंडनेस रोग जो है ये होता है। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम की बात कर ले तो विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम होता है ये आपका थायमिन होता है। और विटामिन बी वन की कमी से आपका बेरी बेरी नामक रोग होता है। वहीं विटामिन बी टू की बात कर ले तो इसका जो रासायनिक नेम होता है वो राइबोफ्लेविन होता है और इसकी कमी से ग्रोथ और बैड स्किन होता है। विटामिन बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम होता है वो साइनोकोबाल्मिन होता है और इसकी कमी से एनीमिया नामक रोग होता है। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है वो एस्कॉर्बिक एसिड होता है और इसकी कमी से जो आपका स्कर्वी रोग होता है। विटामिन डी की बात कर ले तो इसका जो रासायनिक नाम होता है वो कैल्सीफेरोल होता है और इसकी कमी से आपका रिकेट्स रोग होता है। विटामिन के की बात कर ले तो इसका जो रासायनिक नाम होता है वो फाइलोक्विनोन होता है और इसकी कमी से जो है आपका ब्लड क्लॉटिंग होता है, यानी रक्त में जो है धक्का नहीं जम पाता, वो आपका विटामिन के के कारण हो पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल ये जो है कब से कब तक रहा था। तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी जो है ये बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह ईस्वी तक जो है दिल्ली का सुल्तान रहा था। और मैं आपको बता दूं कि खिलजी वंश के जो है टोटल छः शासक जो थे वो दिल्ली के सुल्तान रहे थे। और ये जो आपके दूसरा शासक था, खिलजी वंश का दूसरा शासक कौन था, तो ये अलाउद्दीन खिलजी था। तो बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अलाउद्दीन खिलजी के बचपन का नाम भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो देखिए इसके बचपन का जो नाम था ना वो अली गुरसास्प था, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। और खिलजी वंश का संस्थापक कौन था, तो ये जलालुद्दीन फिरोज खिलजी था। और इसका जो शासनकाल है ये बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ ईस्वी तक रहा था। वहीं अगर बात कर ले खिलजी वंश का शासनकाल कब से कब तक रहा था दिल्ली पर, तो 1290 से लेकर 1320 ईस्वी तक जो है ये शासनकाल रहा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था, संगीत नाटक अकादमी के अनुसार भारत में कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? तो देखिए संगीत नाटक अकादमी के अनुसार भारत में जो टोटल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि भारत के सांस्कृतिक मंत्रालय ने छऊ को जो है सांस्कृतिक नृत्यों को नृत्यों की सूची में भी जो है इसे शामिल किया है, जो कुल जो है आपके नौ शास्त्रीय के रूप को जो है ये बनाता है। तो आपके ऑप्शन में या तो आठ दिया होगा या फिर नौ दिया होगा, तो इन दोनों में से जो भी ऑप्शन दिए होंगे वो आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले आपके जो नौ शास्त्रीय नृत्य है वो कौन कौन से हैं, तो पहला तो आपका भरतनाट्यम है जो कि तमिलनाडु राज्य का नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है। सेकंड आपका कथक है जो कि उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। थर्ड आपका कथकली जो कि केरल का शास्त्रीय नृत्य है। चौथा आपका कुचिपुड़ी है जो कि आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। ओडिसी आपका उड़ीसा का शास्त्रीय नृत्य है। मणिपुरी जो आपका मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है। मोहिनी अट्टम के बारे में बात कर ले तो ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है। सत्रिया जो है ये आपका असम का जो है शास्त्रीय नृत्य है। और छऊ जो है ये आपका पूर्वी भारत का जो है शास्त्रीय नृत्य है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि दिसंबर 2021 में किस राज्य ने जो है तंबाकू पर प्रतिबंध लगाया है? तो देखिए दिसंबर 2021 की बात कर ले तो आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने जो है तंबाकू पर प्रतिबंध लगाया है। तो आंध्र प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। और कुछ बच्चों ने बताया कि क्वेश्चन ये पूछा गया था कि 2021 में किस राज्य ने जो है ऑनलाइन सट्टेबाजी, यानी जो ऑनलाइन जुआ गेम होता है ना, जैसे कि आपका ड्रीम इलेवन प्लस, ये सब जो गेम होते हैं ऑनलाइन सट्टेबाजी, इस पर प्रतिबंध किस राज्य ने लगाया है? तो देखिए ऑनलाइन सट्टेबाजी की बात कर ले तो सितंबर 2021 में कर्नाटक राज्य ने जो है ऑनलाइन सट्टेबाजी पर जो है ये प्रतिबंध लगाया है। तो अगर ये पूछा गया था तो कर्नाटक आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि यूपीआई वन टू थ्री पे ये जो है किसने लॉन्च किया है, यानी who has launched UPI one two three pay, यानी यूपीआई वन टू थ्री पे को जो है ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर श्री शक्तिकांत दास के द्वारा 8 मार्च 2022 को जो है इसे लॉन्च किया गया है। तो आपके ऑप्शन में आरबीआई दिया गया था, तो आरबीआई आपका करेक्ट आंसर होगा। और कब लॉन्च किया गया था तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि 8 मार्च 2022 में जो है ये आरबीआई के द्वारा शक्तिकांत दास के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 1956 के औद्योगिकरण नीति प्रस्ताव का उद्देश्य जो है ये क्या था। तो देखिए 1956 के औद्योगिक नीति संकल्प का जो प्रस्ताव का उद्देश्य था ये आपका क्षेत्रीय समानता की नींव रखना था, तो क्षेत्रीय समानता आपका करेक्ट आंसर होगा। और इस नीति का जो उपयोग है ना ये पिछड़े क्षेत्रों में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए जो है ये किया गया था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना। और इस क्वेश्चन के आप एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जान लीजिए दोस्तों, जो कि आगे के शिफ्ट में आपसे जरूर पूछे जाएंगे, जैसे कि यूपीआई वन टू थ्री पे का जो है फुल फॉर्म पूछा जाएगा। तो देखिए यूपीआई वन टू थ्री पे का जो फुल फॉर्म होता है ना, ये आपका यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये आपका यानी एकीकृत भुगतान इंटरफेस, इसका फुल फॉर्म होता है। तो ये फुल फॉर्म भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि गणगौर ये जो है किस राज्य का लोक नृत्य है। तो देखिए ये जो आपका गणगौर है ना, ये आपका राजस्थान राज्य का एक लोक नृत्य है और इसे राजस्थान में जो है गणगौर त्यौहार पर किया जाता है। तो अगर प्रश्न ये भी पूछा जाए कि गणगौर त्यौहार ये जो है किस राज्य का त्यौहार है, तो ये आपका राजस्थान राज्य का त्यौहार है। और मार्च अप्रैल के दौरान भगवान शिव की पत्नी गौरी की पूजा जो है बड़े धूमधाम और भक्ति के साथ जो है इसमें किया जाता है। और यह जो आपका फसल वसंत और वैवाहिक निष्ठा का उत्सव भी है। और गणगौर पर्व जो है ये चैत्र के पहले दिन से जो है ये शुरू होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2021 में बसवराज बोम्मई ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में जो है ये शपथ लिए हैं। तो देखिए 2021 में बसवराज बोम्मई ने जो है ये कर्नाटक के तेईसवें मुख्यमंत्री के रूप में जो है ये शपथ लिए थे। तो कर्नाटक आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2022 में ड्रोन महोत्सव ये जो है कहाँ मनाया गया है। तो देखिए 2022 में ड्रोन महोत्सव की बात कर ले तो ये आपका दो दिवसीय रहा था, जो कि आपका 27-28 मई को दिल्ली में पीएम नरेंद्र मोदी ने जो है इस महोत्सव का उद्घाटन किया था। तो दिल्ली आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सी योजना जो है 2016 में चलाई गई थी, जहां पे ऑप्शन में आपका MNREGA, stand up India scheme, इस प्रकार से ऑप्शन दिए गए थे। तो देखिए ये जो आपका स्टैंड अप इंडिया स्कीम है ना, ये आपका अप्रैल पाँच दो हज़ार, सॉरी पाँच अप्रैल 2016 को जो है ये योजना आपका शुरू किया गया था। तो स्टैंड अप इंडिया स्कीम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और स्टैंड अप इंडिया योजना को जो है कब तक बढ़ा दिया गया है, तो इसे 2025 तक जो है बढ़ा दिया गया है। बात कर ले ये जो है किसके द्वारा शुरू किया गया था, तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू किया गया था। और किस मंत्रालय के द्वारा अगर ये पूछा जाए तो ये आपका केंद्रीय वित्त मंत्रालय के द्वारा जो है इसे शुरू किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या था, तो देखिए स्टैंड अप इंडिया का जो मुख्य उद्देश्य था ना, वो अनुसूचित जाति और जनजाति तथा सभी वर्ग के महिलाओं का जो है नया उद्यम शुरू करने हेतु आर्थिक सहयोग देना, इसका जो है मुख्य उद्देश्य था। तो ये उद्देश्य भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वन हू लव्स मैनकाइंड, यानी इंग्लिश में जो आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से आपके प्रश्न पूछे गए थे, यानी वन हू लव्स मैनकाइंड का मतलब क्या होता है, जो मानव जाति से प्यार करता है उसे जो है क्या कहा जाता है, तो इंग्लिश में जो है इसे फिल-, फिलेंथ्रोपिस्ट यानी परोपकारी कहा जाता है। तो फिलेंथ्रोपिस्ट आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सांची का स्तूप ये जो है किस राजवंश ने बनवाया था? तो देखिए सांची के स्तूप की बात कर ले तो इसे जो है मौर्य वंश के राजा अशोक के द्वारा बनवाया गया था। तो वंश पूछा गया था तो मौर्य वंश आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर राजा का नाम पूछा गया था तो अशोक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले सांची के स्तूप के बारे में तो देखिए सांची का जो स्तूप है ना ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है, जो कि बेतवा नदी के तट पर स्थित छोटा सा एक गाँव है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा सांची के स्तूप को जो है विश्व धरोहर स्थल कब घोषित किया गया था? तो देखिए सांची के स्तूप को 1989 में जो है विश्व यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जो है इसे शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना ये जो उन्नीस सौ उनचालीस में किसने की थी? तो देखिए फॉरवर्ड ब्लॉक की जो स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में जो है ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। और ये जो आपका फॉरवर्ड ब्लॉक था ना ये भारत का एक राष्ट्रवादी राष्ट्रवादी राजनीतिक दल था जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि तस्मीन मीर अंडर 19 ये जो है किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए तस्नीम मीर अंडर 19 जो है ये आपका गुजरात राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि पाकिस्तान की अधिकतम आबादी यानी कौन सा समुदाय जो है पाकिस्तान में सबसे अधिक रहता है? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान जो है ये आपका किसका आबादी सबसे अधिक है? तो पाकिस्तान में इस्लामियों की आबादी जो है सबसे अधिक है, लगभग 90% इस्लाम रहते हैं। और समुदाय पूछा गया था तो समुदाय की बात कर ले तो पाकिस्तान में सुन्नी जो है 85 से 90% रहते हैं, जबकि शिया समुदाय की बात कर ले तो ये 10 से 15% रहते हैं। तो सुन्नी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सप्रू समिति रिपोर्ट ये जो है कब दी गई थी? तो देखिए सप्रू समिति रिपोर्ट की बात कर ले तो इसे जो है नवंबर 1944 में दिया गया था, तो 1944 आपका करेक्ट आंसर हो। बात कर ले सप्रू समिति रिपोर्ट के बारे में तो इसने जो है भारत के विभाजन के प्रस्ताव को खारिज भी किया था और इसका जो संबंध है ये किससे है? तो देखिए सप्रू समिति रिपोर्ट का जो संबंध है ना ये आपका अल्पसंख्यकों की राजनीतिक और नागरिक अधिकार से संबंधित है, जिसके प्रमुख कौन थे? तो तेज बहादुर सप्रू थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि the other side of silent की रचना ये जो है किसने की है? तो देखिए the other side of silent ये जो पुस्तक है ना ये जो आपका उर्वशी बुटालिया के द्वारा लिखा गया है, तो उर्वशी बुटालिया आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारत में स्थित सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो देखिए भारत में स्थित सबसे जो ठंडा स्थान है ना ये आपका द्रास है, जिसे जो है क्या कहा जाता है? तो द्रास को जो है आपका लद्दाख का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। और द्रास जो है आपका जम्मू एंड कश्मीर के कारगिल जिले में जो है ये आपका पड़ता है। लेकिन कुछ बच्चों ने बताया कि क्वेश्चन ये पूछा गया था कि दक्षिण में भारत का सबसे ठंडा क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए दक्षिण में अगर भारत का सबसे ठंडा क्षेत्र की बात कर ले तो ये आपका कोडाई कनल है, तो कोडाई कनल फिर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।